हेलो जी, वल्कम तो मैं चैनल, आज हम लोग बात करेंगे साउथ कोरिया की इंटर्शिप के बारे में, जैसे कि मैंने अपने पिछली वीडियो में डिसकस किया था साउथ कोरिया में आपको स्पॉंसर किया जाएगा और इसको जना वो इसके डेट्स जो हैं, वो भी मैं आपको साथ डिसकस करूँगा, एक एक चीज को हम लोग डिसकस करेंगे, इसका अप्लाई करने का लिक्ट जो है, अप्टिपशनल निक मैंने डिसक्प्शन में दे दिया हुआ है, जैसे कि मैं हर काम ने, हर जितने भी मैं अपनी वीडियो बनाता हूँ, उसमें हर चीज का लिंक जो हम आपको डिसक्प्शन में लाजमी देता होता हूँ, तो यह एक रिसर्च इंटर्शिप प्रोग्रेम है, जो कि आप लोग अप्लाई करेंगे, इसकी सारी डिटेल्स मैं एक एक करके डिसकस कर रहा हूँ, वीडियो को एंड तक देखना है, एंड तक द इंटर्शिप की डेट्स के हैं, जून 2024 से 16 ऑगस्ट 2024 तक का यह प्रोग्रेम है, यानि कि यह जो आपके पास इसी 2024 के जून और ऑगस्ट के दर्म्यान में होगा, ठीक है, तो डेट्स में उन्हें साथ साथ दे दी हैं, इसके डेडलाइन के है, अप्लाई करने के लाजमी याद रखनी है, इसको नोट कर लेना, 31st मार्च 2024, अब डेडलाइन जो इसकी 31st मार्च 2024 है, तो आपको इससे पहले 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 करना है, डेडलाइन का वेट नहीं किया करें, इंसान के दमाग से निकल जाता होता है, हम भूल जाते हैं, तो यह चीज़े रह जाती होती है, हमारी opportunities में सो जाती होती है, ठीक है, तो इसके लिए आपने लाजमी इसकी deadline से पहले पर apply करना है, जैसे ही आपको time मिले, आप इस पहले करें, लाजमी करें deadline का update नहीं करना है, ठीक है, इंटर्शिप के जो benefits हैं, वो कौन-कौन से या, तो इसमें सबसे पहले तो आ आपकी opening ceremony होगी, तो opening ceremony होना is like, आपके पास एक लोगों का explore करने का, एक company को explore करने का, या एक नई location को explore करने का मोखा होगा, उसके बाद campus का tour करवाया जाएगा, पूरा campus आप लोग घुमेंगे, और उसमें देखेंगे लोग वहां पे कैसे पढ़ रहे हैं, एक अलग environment होता तो एक बड़ी जोना वो adventurous चीज़े होंगी, उसके बाद ये किस जगह पे आप करेंगे, क्योंकि Korean University में तो आपने देख लिया, तो उसकी किस जगह पे आप लोग इसमें internship को perform करेंगे, तो जो आपका काम होगा, आपकी duty होगी, वो कहांपे होगी, तो research lab की की की, जो के campus है, campus का नाम है, मैंने नीचे यहां पे लिख भी दिया हुआ, तो यहां पे आपको यह internship venue है, और यहां पे आपको बुला के और आप से काम करवाए जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ आपको relaxation भी दी जाएगी, आपको campus tour करवाए जाएगे, आपको Korean culture दिखाया जाएगा, और साथ ही साथ जाएगा आपको और जादे benefits मेरेंगे, अब बात करने हैं हम लोग eligibility criteria के बारे में, कौन-कौन eligible है इस internship के बारे के लिए, तो उसने कहा है कि जितने भी overseas student है, यानि के लिए तो है नहीं है, यह international है, तो Koreans इसमें अप्लाए नहीं करेंगे, बलकर जितने भी overseas ह हैं, जैसे पाकिस्तानी है, इंडियान है, और फूरी दुनिया से कहीं से भी लोग हैं, मैं तो नहीं के लिए वीडियो में आरा हूँ, जो हमारी language को समझ सकते हैं, तो आप किसी भी country से हैं, आप लोग अगर third या fourth year में है, डिगरी के third या fourth year में, इसका क्या मतलब है, कि आ आप चार समेस्टर्स कम्प्लीट कर चुके हैं, फस्ट और सेकिंड येर कम्प्लीट हो गया है, चार साल में, हाट या आपके चार समेस्टर्स कम्प्लीट कर लिए होते हैं, तो आप इस पे अपलाई कर सकते हैं, आप इसके लिए eligible हैं, अच्छा इसमें undergraduate और master student दोनों ही क कर सकते हैं, इस पे अपलाई, master students के लिए है कि वो अपना master's complete करने वाले हो, last semester में हो, और जो undergraduate students हैं, वो दो साल की study कम्प्लीट कर चुके हो, third semester में या four semester में हो, तो वो इस पे अपलाई कर सकते हैं, दोनों ही कर सकते हैं, master's वाले भी और bachelor's वाले भी, जो current अभी study कर रही है है, अब कौन-kौन-sınee field इसमें मौजूद होती है, कौन-kौन-सी fields में अपलाई कर सकते हैं, जिसमें physics वाले, chemistry, mathematics, biology, cognitive science, and medical students, जो आप इसपे अपलाई कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ याद रखनी है, medical students me, जो doctoral degree program के लिए हैं वो इसके लिए eligible नहीं है बाकि जितने में medical की fields में लोग काम करते हैं doctoral के इलावा जितने भी medical के जो fields आ जाती है उन वो लोग apply कर सकते हैं इसमें और बाकी जो हैना वो मैंने आपको fields सामने बता दी नहीं है ठीक है अचा जी अब इसके लिए documents कौन-कौन से required हैं कौन-कौन सी चीज़े आपके पास होनी चाहिए तो आप इसमें apply करेंगे सबसे पहले है आप इसका application form इनकी website internship कर रहे हैं तो आपकी working plan होगा आप क्या महां पर करेंगे internship में क्या करेंगे और यह चीज़ बहुत important है आप इसके लिए अपने किसी professor से contact कर सकते हैं अगर आपको ऐसा कुछ चाहिए तो आप मुझे करें या मुझे इंसा पर message करें मैं आपको इस चीज़ में help कर सकता हूं कि आप अपकी इंडॉल्मेंट का प्रूफ होना चाहिए कि आप किसी university में पढ़ रहे हैं और आपका यह semester चल रहा है तो like आप इसके लिए अपनी university क contact करेंगे उनके admin से बात करेंगे कि मैं इस तरह से apply करना चाहिए तो मुझे enrollment का प्रूफ चाहिए अब उसके लिए जो भी document होगा वो आपको provide कर देंगे उसके बाद आपकी official transcript होनी चाहिए official transcript तो आपके पास नहीं होगी तो आप इसमें यह करेंगे क्यूंके transcript उन लोगों आपके teacher से मिल सकता है तो आप उसके लिए भी university को contact करेंगे यानि कि क्यूंके अभी आप अपनी university के representative बन के उदर जाएंगे तो आपको mostly documents आपनी university से ही मिलेंगे वो मैंने की करके आपको बता दिया है फिर भी description के अंता है सारी details मुझूद है आप वो पढ़के और उसके ब गुझरेगा जून से इसकी internship program स्टार्ट हो रहा है तो दो महीने होंगे दो महीने के दरना रिजल्ट आजएगा उससे काफी दिर पहले ही आजएगा तो कुछ दिनों में ही रिजल्ट की chances होते हैं कि यह आजए और आप लोग जोना उसमें select हो सकते हैं last miss पर apply किजएगा त ठीक है तो यह कोरिया की fully funded internship के बारे में हमने बात की है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगिए तो इसको like करें अगर किसी को इसकी जूरत है तो उसको share लाजमी करें यह वीडियो उस तक लाजमी पहुंचने चाहिए ताकि जो है आप्लाइग कर सकें और अगर application process में क मसला हो रहा है तो आप इसे कमेंट करें मुझे इंस्टा पर message कर सकते हैं आपको ऐसी वीडियो और भी इस चैनल पर मिलती रहेंगी तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है लगते हैं आपको अगली वीडियो में उतनी देर के लिए सीया